आपका password क्रैक किया जा सकता है एक मिनट के अंदर। जी हाँ, एआई काफ़ी अच्छी चीज़ है, हम लोग देख चुके हैं चैट जीपीटी, एआई आर्ट भी आ चुका है, लेकिन साथ में एआई के काफ़ी ही ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव चीज़ भी हो सकती है। अभी रिसेंटली एक वेबसाइट है Home Security Heroes के नाम से, इन्होंने रिसेंटली एक ऐसा टेक्नोलॉजी बनाई है, इन्होंने एक पासवर्ड क्रैकर टूल बनाया जिसको ये लोग कह रहे हैं पास जैन, जो कि आपके जितने भी कॉमन पासवर्ड्स हैं 51% of the common passwords can be cracked in less than a minute. एक मिनट में 51% से ज़्यादा पासवर्ड्स को यहाँ पर क्रैक किया जा सकता है और 81% of the common passwords can be hacked in a month. तो अगर आप लोग I love you पूजा वगैरह यूज़ कर रहे हो तो बहुत जल्दी वो हैक किए जा सकते हैं। अब एआई ने इसको कैसे प्रोग्रेस कर लिया है, पहले ये हम लोग समझते हैं। पहले क्या होता था, पहले यहाँ पर एक मैनुअली लिस्ट दी जाती थी एंड then उस लिस्ट से वो सारे पासवर्ड्स एंटर करके देखता था वन बाय वन कि कौन सा पासवर्ड लग रहा है, तो क्रैक करना यहाँ पर सारा मैनुअली होता था। अब क्या हो गया, अब यहाँ पर हमने एआई को एक लिस्ट दी है एंड then उस लिस्ट के बेसिस पर यहाँ पर उसने और पैटर्न्स बना दिए हैं और सजेशंस बना दिए। मतलब हमने एआई को यहाँ पर डेटा फीड कर दिया कि यार ये वाले जो जो पासवर्ड्स है जो भी अभी तक लीक हुए हैं, हमने वो सारे पासवर्ड्स दे दिए एक एआई को। एआई ने उसके बेसिस पर यहाँ पर और कॉम्बिनेशंस बना दिए एंड और देख लिया कि अच्छा ठीक है, अगर यूज़र ने ये डाला है तो यूज़र उसके बदले कुछ और भी डाल सकता है। जैसे अगर लोग ए लिख रहे हैं, लोगों ने बहुत सारी ए की जगह पर एट द रेट भी लिखा है, तो वो एआई पैटर्न यहाँ पर समझ गया। बॉटम लाइन पर आता हूँ मैं, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि कॉमन पासवर्ड्स आपको यूज़ नहीं करने। अगर आप लोग कॉमन पासवर्ड यूज़ कर रहे हो तो वो बहुत जल्दी एआई यहाँ पर हैक कर सकता है। अब इसका सॉल्यूशन क्या है, इन्होंने जो इसका सॉल्यूशन बताया वो सिंपल है। 15 कैरेक्टर्स के पासवर्ड यूज़ करो, two letter, upper case, lower case, मतलब एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड यहाँ पर आपको यूज़ करना है। लंबा होना चाहिए, अपर लोअर केस होने चाहिए, सिंबल्स होने चाहिए, नंबर्स होने चाहिए, पैटर्न्स, ऑब्वियस पैटर्न्स नहीं यूज़ करना है आपको, तो रैंडम होना चाहिए। तो रैंडम पासवर्ड कैसे जनरेट करें, उसके लिए आप लोग किसी भी ऑनलाइन पासवर्ड जनरेटर का यूज़ कर सकते हो, जैसे 1Password का है यहाँ पर। यहाँ पर you can have a random password and then कितनी आपको लेंथ चाहिए, जैसे 20 चाहिए मुझे, उसने कहा कि 15 से ऊपर होना चाहिए, 22 कर दिया, सिंबल्स भी होने चाहिए, तो ये यहाँ पर ये मेरा पासवर्ड बन गया। अब यहाँ पर इसको सेव कैसे करें, एक और चीज़ है कि आप लोगों को ये सारे पासवर्ड्स अपने सारे अकाउंट के लिए अलग-अलग रखने हैं कि मेरा Twitter के लिए अलग है, फेसबुक के लिए अलग है, गूगल के लिए अलग है, जीमेल के लिए अलग है, तो ये पासवर्ड्स मेरे अलग-अलग होने चाहिए। एक ही पासवर्ड आपको हर अकाउंट पे नहीं रखने हैं, क्योंकि अगर एक का लीक हो गया तो उसको काफ़ी जल्दी लिंक किया जा सकता है कि आपकी ईमेल आईडी का लीक हुआ है, एंड then AI की हेल्प से काफ़ी जल्दी ये फाइंड आउट भी किया जा सकता है कि आपने अपनी ईमेल को कहाँ पे यूज़ किया है, उस यूज़र नेम को कहाँ कहाँ पे यूज़ किया है, एंड then AI वो सारे जगह पे जा करके वो सारे पासवर्ड्स भी एंटर कर सकते हैं। तो हर जगह पे रैंडम पासवर्ड रखना है, लेकिन अब प्रॉब्लम ये आ जाती है कि उसको याद कैसे रखें। उसको याद करने के लिए आपको Password Managers का यूज़ करना है। Password Managers क्या होते हैं मैं उसका वीडियो बना चुका हूँ। इन शॉर्ट ये सारे आपके पासवर्ड्स को सेव कर देता है और जैसे ही आप लोग किसी भी वेबसाइट पे जाते हो वो आपको ऑप्शन दे देता है कि उस पर लॉगिन कर लो। जैसे गूगल के जो सेव पासवर्ड्स होते हैं, हम लोग गूगल का नहीं यूज़ करेंगे, हम लोग एक सेपरेट पासवर्ड मैनेजर यूज़ करेंगे बिकॉज ऑफ सिक्योरिटी रीजंस। तो दो अच्छे पासवर्ड मैनेजर है, पेड में 1Password है, I am personally using 1Password, वो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। अगर आपको पैसे नहीं देना है तो फ्री में Bitwarden यूज़ कर लो, दोनों अच्छे हैं, बट पासवर्ड मैनेजर यूज़ करना इज़ अ मस्ट हैव। पहले ये एक प्रोडक्टिविटी के लिए था कि मुझे ऐसा लगता था कि मैं पासवर्ड्स को सेव वगैरह कर रहा हूँ, तो यहाँ पर वो मेरे लिए ईजी हो जाता था, प्रोडक्टिविटी प्लस सिक्योरिटी। लेकिन अब for the security it is very essential. जितना पिछले साल था, इस साल I am saying ten x उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कंपेयर टू लास्ट ईयर। तो फ्री में यूज़ करना सीख लो, उसके लिए सारे वीडियोस मैंने बना के रखे हैं। Bitwarden जाके देख लो, फ्री में स्टार्ट कर लो आज ही से, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, नहीं तो आपका भी पासवर्ड हैक हो सकता है एंड वो कम्प्लीटली सेफ है compare to this one. So that is it from this one. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो थम्स अप दे देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना if you found this information helpful, and I will see you guys in the next one. Good bye.